गुड इवनिंग दोस्तों, आप लोग सभी लोगों का स्वागत है CPCT and MP exam में। आप लोग बहुत ही बेसब्री से जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे वो अब इंतज़ार ख़त्म हो गया है। आज आप लोगों का जो मॉक टेस्ट है वो 8 से 9 बजे के बीच आप लोगों का स्टार्ट कर दिया जाएगा। आज ही से आप लोगों को whatsapp पर एक लिंक प्रोवाइड की जाएगी, जिस लिंक के द्वारा आप लोग मॉक टेस्ट दे सकते हैं। जिस जिस लोगों ने भी अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है वो लोग जल्दी से जल्दी हमारे द्वारा दिए गए नंबर पर आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें, ताकि हम उन लोगों का भी रजिस्ट्रेशन कर लें जो अभी तक जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है। तो इसी के साथ साथ क्या करें आप लोग, जो हम आप लोगों को एक लिंक प्रोवाइड करवाएंगे 8 से 9 बजे के बीच आज रात 8 बजे से, तो उस टाइम पर आप वो लिंक जैसे ही आप लोगों के whatsapp पर जो ग्रुप बनाया हुआ हमने लड़कों का और लड़कियों का, उस पर आप लोगों को मिल जाएगी। उस पर आप क्लिक करके हमारे द्वारा जो टेस्ट बनाया गया उसको आप कर सकते हैं। इसी के साथ साथ ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग क्या करेंगे, आज की क्लास को कंटिन्यू करते हैं और भी जो जानकारी है वो मैं आपको दे दूंगा। इसी के साथ साथ हम अपना जो आज का क्लास है वो स्टार्ट करते हैं। तो देखेंगे हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो क्या दिया गया है। हमारा जो पहला क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है micro computer hardware consist of 3 basic categories of physical equipment. Micro computer hardware में भौतिक उपकरणों की 3 बुनियादी श्रेणियां कौन सी होती हैं? मतलब जो माइक्रो कंप्यूटर हार्डवेयर होता है उसमें जो हमारे द्वारा फिजिकली डिवाइसेस यूज की जाती हैं, जो मेन 3 डिवाइस जो यूज होती हैं कंप्यूटर में, वो इनमें से कौन कौन सी हैं। ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन पढ़ते हैं keyboard, monitor, hard drive, system unit, input output memory, system unit, input output secondary storage और system unit primary storage, secondary storage. और जो हमारा फिफ्थ ऑप्शन है वो है नन ऑफ these. तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन इसका सही होगा। मतलब जो माइक्रो कंप्यूटर हार्डवेयर में जो फिजिकली डिवाइसेस की जो 3 श्रेणियां होती हैं जो पर्टिकुलर रूप से यूज की जाती हैं, मतलब जो हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, वो है सबसे पहली सिस्टम यूनिट, सेकंड जो चीज़ है वो है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, और जो थर्ड चीज़ है वो है हमारी मेमोरी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है जो हम लोग जो टेस्ट करवाने वाले हैं उसमें जिस जिसको भी अभी रजिस्ट्रेशन करवाना है वो नंबर मैं आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस नंबर पर whatsapp पर अपना नेम साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट का नेम आप लोग सेंड कर सकते हैं, ताकि हम जो लोग रह गए हैं उन लोगों का भी क्या कर लें, रजिस्ट्रेशन कर लें। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारे लिए? अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है computer gather data which means they allow user to data।
कंप्यूटर डेटा एकत्र करते हैं, जिसका अर्थ है कि वे उपयोगकर्ता को डेटा की अनुमति देते हैं। ऑप्शन पढ़ते हैं, ऑप्शन क्या दिए हमारे लिए, ऑप्शन दिए हैं प्रेजेंट, स्टोर, आउटपुट और इनपुट, और फिफ्थ ऑप्शन है नन ऑफ these. तो इसका जो हमारा आंसर है वो है हमारा आंसर इनपुट। क्या होता है कि कंप्यूटर डेटा को एकत्रित करते हैं, जिसका अर्थ होता है कि वे उपयोगकर्ता को इनपुट डेटा की अनुमति देते हैं। मतलब इसका ये पूछा गया है इसमें कि कंप्यूटर जो डेटा एकत्रित करता है उसका अर्थ होता है कि वो उपयोगकर्ताओं के लिए इनपुट डेटा की अनुमति, जो डेटा हमने कंप्यूटर में डाला है वो क्या है, कंप्यूटर डाटा क्या किया जाता है, एकत्र किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन क्या है, इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा हमारा इनपुट। डी ऑप्शन इसका सही होगा सेकंड क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन देखिए जी IBPS clerk 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, जो हम आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं वो भिन्न भिन्न प्रतियोगिताओं में आए हुए क्वेश्चन है, साथ ही साथ जो MP district court में आए हुए कंप्यूटर के क्वेश्चन है वो हम आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं और उसी के आधार पर हमने आप लोगों के लिए मॉक टेस्ट तैयार करवाया है। ठीक है, जिसमें मध्य प्रदेश के सभी ज़िलों से बच्चे जुड़ चुके हैं और जो लोग रह गए हैं वो भी इसमें अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं, अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। मैं आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में वो नंबर दे दूंगा जिस पर आप लोग जाकर क्या करें, अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है हमारा, भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर कौन सा था? परम था, सुपर 30i और कॉम्पैक्ट पेरिसियोर और क्रे YMP ब्लूगेन। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा ए ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा जो विकसित सुपर कंप्यूटर था वो था हमारा परम कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जो फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, फोर्थ जो क्वेश्चन दिया गया है वो है multi programming system. Multi programming system क्या होता है? Are easier to develop than single program systems, या बी ऑप्शन दिया एग्जीक्यूट ईच जॉब फास्टर और execute more jobs in the same time, और फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ these. तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन, इसका सही आंसर होगा execute more jobs in same time. एक ही समय में बहुत सारी जॉब्स को एग्जीक्यूट करने का जो कार्य किया जाता है वो हमारा किसके द्वारा किया जाता है? मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम के द्वारा किया जाता है। जब हम एक ही समय में बहुत सारी जॉब्स पर कार्य करवाते हैं या कार्य करते हैं तो उसको मल्टी प्रोग्रामिंग, या कोई सिस्टम कार्य करता है तो उसको मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम कहा जाता है। एक समय में बहुत सारी जॉबों को एग्जीक्यूट करना। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, ये भी SBI clerk 2009 में आया हुआ क्वेश्चन है। पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, क्या पूछा गया है इसमें। The basic goal of computer process is to convert data into. Computer प्रक्रिया का मूल लक्ष्य डेटा को मैं किस में परिवर्तित करता है। मतलब जो कंप्यूटर का जो एग्जीक्यूशन प्रक्रिया होती है का जो मूल लक्ष्य होता है वो डेटा को इन ऑप्शंस में से दिया गया एक सही आंसर होगा, उनमें से किस में ये परिवर्तित करेगा। ऑप्शन पढ़ेंगे, फाइल, टेबल्स, इंफॉर्मेशन, ग्राफ्स या नन ऑफ these. तो जो फिफ्थ का हमारा आंसर होगा वो होगा हमारा सी ऑप्शन, इसका सही होगा। इंफॉर्मेशन। कंप्यूटर की जो प्रक्रिया होती है उसका मेन जो गोल होता है वो होता है डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करना। ठीक है, कंप्यूटर की जो एग्जीक्यूशन प्रक्रिया होती है उसमें क्या करता है कंप्यूटर कि जो उसका मेन लक्ष्य होता है, मेन गोल होता है, वो होता है कोई भी डेटा को या हमारे द्वारा दिए गए इनपुट को एक पर्टिकुलर प्रोसेस करने के बाद आउटपुट प्रदान करता है, तो उसी को हम क्या कहेंगे, हमारी जो इन्फॉर्मेशन होगी वो कहा जा सकता है। ठीक है, इसलिए इसका आंसर होगा हमारा इन्फॉर्मेशन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जो सिक्स क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन क्या दिया गया है हमारे लिए, which one is the low level language. निम्न स्तरीय की भाषा इनमें से कौन सी है? असेंबली भाषा है, विजुअल बेसिक, जावा या फिर C++, none of these. तो हमारा जो इसका आंसर होगा इसमें से, मतलब ये पूछा गया है कि निम्न स्तरीय भाषा कौन सी है, which one is the low level language. तो इसका जो हमारा आंसर होगा छठवें का वो होगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही होगा। असेंबली भाषा क्या है, एक लो लेवल लैंग्वेज है, मतलब निम्न स्तरीय भाषा है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा सातवां क्वेश्चन है वो दिया गया है PCB stand for. PCB का फुल फॉर्म इसमें से क्या है? फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक। इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है, वो भी पढ़ लेते हैं। क्या दी गई है कि PCB एक क्या है, डेटा स्ट्रक्चर है जिसे प्रत्येक प्रोसेस या टास्क के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा मेंटेन किया जाता है। मतलब यहाँ पर जो पीसीबी का फुल फॉर्म दिया गया है प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, वो क्या है, एक डेटा स्ट्रक्चर है जो प्रत्येक प्रोसेस या टास्क के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा मेंटेन किया जाता है। ठीक है, और अगला जो हमारा ऑप्शन दिया गया है उसमें दिया गया है printed circuit board. इसके बारे में भी थोड़ा सा दिया गया है, देख लेते हैं क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है कि जो पीसीबी का जो सेकंड फुल फॉर्म इसमें दिया गया है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, उसमें लिखा है मुद्रित परिपथ बोर्ड या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड या पीसीबी एक विद्युत अवयव है जो इलेक्ट्रॉनिक अवयवों को आधार आश्रय प्रदान करने के लिए तथा इन्हें आपस में सुचालक मार्गों के माध्यम से जोड़ने के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसलिए जो इसका आंसर होगा पीसीबी के लिए ये दोनों फुल फॉर्म क्या है, सही है। तो इसके लिए इसका जो आंसर होगा वो होगा both of the above, C option इसका सही होगा। बस इसके जो पीसीबी का जो फुल फॉर्म है वो दोनों जगह पर अलग अलग तरीके से यूज किया जाता है। यहाँ पर प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक के रूप में एक डेटा स्ट्रक्चर होता है जो प्रत्येक प्रोसेस या टास्क के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा मेंटेन किया जाता है, प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक। और सेकंड होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। तो इसलिए इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा हमारा सी ऑप्शन इसका सही होगा। सी ऑप्शन क्या होगा, इसका सही होगा। और जो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड होता है, एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है जो इलेक्ट्रॉनिक अवयवों का आधार या आश्रय प्रदान करता है और इसे आपस में सुचालक मार्गों के माध्यम से जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है, आठवां क्वेश्चन है कि which of the following are computers that can be carried around easily. निम्नलिखित में से कौन से ऐसे कंप्यूटर हैं जिसे आसानी से इधर उधर ले जाया जा सकता है? तो mini computer, super computer, PCS, laptops या नन ऑफ these. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा लैपटॉप्स। लैपटॉप्स ऐसे कंप्यूटर्स होते हैं जिनको हम आसानी से एक जगह से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। ये पोर्टेबल कंप्यूटर के रूप में भी जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है most keyboards use an arrangement of keys given the name. अधिकांश कीबोर्ड नाम दिए गए कुंजियों की व्यवस्था का उपयोग करते हैं। डेवोर, क्वार्टरी, CISC या नन ऑफ एबव। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा क्वार्टरी कीबोर्ड। क्या होता है, जो क्वार्टरी कीबोर्ड है वो कुंजियों की व्यवस्था, मतलब अधिकतम क्वार्टरी कीबोर्ड का ही कंप्यूटर पर यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो क्वेश्चन है वो कौन सा है हमारा, अगला क्वेश्चन 10 क्वेश्चन है, when your computer stops working suddenly it is referred to as a। जब आपका कंप्यूटर अचानक काम करना बंद कर देता है तो इसे क्या कहा जाता है? क्रैश हुआ कंप्यूटर की, डाई हो गया, डेथ हो गई उसकी, या पेंटली, या नन ऑफ these. तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा हमारा क्रैश होना। क्या होता है? फर्स्ट ऑप्शन इसका सही है। जब हमारा कंप्यूटर अचानक से काम करना बंद कर देता है तो इसे हम बोलते हैं कि हमारा कंप्यूटर क्रैश हो गया, वो उसकी डेथ नहीं होती है, ठीक है, इसलिए इसका <laughs> डेथ नहीं होगा। इसका जो आंसर होगा वो होगा हमारा क्रैश। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है 11 क्वेश्चन है। 11 क्वेश्चन है, the digital signals can be represented by. Digital संकेतों का प्रतिनिधित्व किया जाता है बाइनरी कोड में, या फिर 0 और 1 के फॉर्म में, या फिर हाई एंड लो के रूप में, या ऑल ऑफ these above, या नन ऑफ these above. तो जो डिजिटल सिग्नल्स होते हैं उनका जो प्रतिनिधित्व करता है, रिप्रेजेंट किए जाते हैं, वो हमारे 0 और 1 के फॉर्म में रिप्रेजेंट किए जाते हैं। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा 0 एंड 1। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा 12 क्वेश्चन है, which of the following are computers that can be carried around easily. निम्नलिखित में से कौन से ऐसे कंप्यूटर हैं जिन्हें आसानी से इधर उधर ले जाया जा सकता है? First option laptop, super computers, PCS, mini computers. तो हमारा जो इसका आंसर होगा वो होगा लैपटॉप। सॉरी दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है वो दोबारा से रिपीट हो गया, मैंने पहले इसका आंसर बता दिया, तो इसका आंसर होगा लैपटॉप्स। ऐसे कंप्यूटर होते हैं जो पोर्टेबल कंप्यूटर होते हैं जिन्हें कहीं भी ले जाया जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा 13 क्वेश्चन है वो है which of the following is the fastest types of computer. निम्नलिखित में से कौन सबसे तेज गति के कंप्यूटर्स होते हैं? लैपटॉप होते हैं, नोटबुक होते हैं, पर्सनल कंप्यूटर, वर्क स्टेशन या सुपर कंप्यूटर्स। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा सुपर कंप्यूटर। क्या होते हैं? बहुत ही हाई स्पीड से काम करने वाले कंप्यूटर होते हैं, जो बहुत ही तेज गति से काम करते हैं, वो होते हैं हमारे सुपर कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा what is an embedded system. एक एम्बेडेड सिस्टम क्या होता है? A program that comes wrapped in a box, a program that is permanent part of a computer, और थर्ड ऑप्शन दिया है computer that is part of a large computer, और फोर्थ ऑप्शन दिया है computer and software system that controls a machines और एप्लियंस, या नन ऑफ these. तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन इसका सही होगा। जो एम्बेडेड सिस्टम होता है वो होता है a program that comes wrapped in a box, a program that comes wrapped in a बॉक्स। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 15 क्वेश्चन है, the input device mostly commonly use to enter the text would be the, मतलब टेक्स्ट दर्ज करने के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाली इनपुट डिवाइस क्या होती है? बारकोड रीडर है, माइक्रोफोन है, कीबोर्ड या नन ऑफ these है। तो आप सभी लोग जानते होंगे जो आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली इनपुट देने के लिए जो डिवाइस होती है वो होती है हमारी कीबोर्ड। तो सी ऑप्शन क्या होगा इसका सही होगा, कीबोर्ड इसका सही आंसर होगा। आमतौर पर हम क्या करते हैं, कीबोर्ड के द्वारा इनपुट प्रदान करते हैं। कीबोर्ड भी क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, बारकोड रीडर भी एक इनपुट डिवाइस है, माइक्रोफोन इनपुट डिवाइस है, लेकिन अधिकांश तौर पर जिस इनपुट डिवाइस का हम यूज करते हैं, अधिकतम इस्तेमाल करते हैं, वो करते हैं हम कीबोर्ड। इसका जो आंसर होगा वो होगा सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन जो क्या है हमारे लिए कि palmtop computer is also known as, palmtop computer को इनमें से किस रूप में जाना जाता है? Personal computer, notebook computer, tablet PC, handheld computer, none of these. तो जो 16 का आंसर होगा वो होगा हमारा नोटबुक कंप्यूटर। बी ऑप्शन इसका सही होगा। जो पामटॉप कंप्यूटर होता है उन्हें हम नोटबुक के रूप में भी जानते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, choose the odd one out, इनमें से एक विषम जो प्रकार दिया होगा वो चुनना है। फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे, micro computer, mini computer, super computer, notebook computer और डिजिटल कंप्यूटर। तो इसका जो हमारा आंसर होगा वो होगा डी ऑप्शन, नोटबुक कंप्यूटर को एक पामटॉप कंप्यूटर के रूप में जाना जाता है। बल्कि micro computer, mini computer, super computer, digital computer एक अलग प्रकार होता है इनका, और एक नोटबुक कंप्यूटर एक पामटॉप कंप्यूटर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला 18 क्वेश्चन क्या दिया गया हमारे लिए, desktop computer is also known as, एक डेस्कटॉप कंप्यूटर को किस रूप में जाना जाता है? Palm Pilot, PC, laptop, mainframe या नन ऑफ एबव। तो एक डेस्कटॉप कंप्यूटर को पाम पायलट के रूप में भी जाना जाता है। हमारा जो अगला क्वेश्चन होगा वो होगा 19 question, when did John Napier developed logarithm. John Napier ने लघुगणक का विकास कब किया था? तो इसका क्वेश्चन दोस्तों आप लोग कमेंट में दे दीजिएगा कि जो जॉन नेपियर थे उन्होंने जो लॉगरिथम का जो विकास किया था कब किया था। तो वो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप लोग इसका आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। साथ ही साथ मैं एक जानकारी फिर से आप लोगों को दे देना चाहता हूँ कि मैं डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को नंबर दे दूँगा, जिस जिसको भी मॉक टेस्ट देना है वो आप लोग सभी लोग आज रात 8 बजे से 9 बजे के बीच में वो मॉक टेस्ट आप लोगों को लिंक प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और जो व्यक्तियों ने, जिन बच्चों ने अभी भी क्या किया है, रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है, जो लोग रह गए हैं तो उन लोगों के लिए नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। आप लोग क्या करें, उस नंबर पर अपना नेम साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट का नेम जल्द से जल्द सेंड कर दें ताकि आप लोगों का भी रजिस्ट्रेशन हो जाए। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है micro processor was introduced in which generation of computer. Micro processor computer की किस पीढ़ी में पेश किया गया था? Second generation, fourth generation, both A and B, fourth generation और नन ऑफ these. तो जो माइक्रो प्रोसेसर था वो फोर्थ जनरेशन की पीढ़ी में पेश किया गया था। जो माइक्रो प्रोसेसर था वो फोर्थ जनरेशन की पीढ़ी में ही यूज किया गया था। इसी के साथ साथ दोस्तों हमारी जो क्लास होती है समाप्त। मिलते हैं हम कल इसी समय इसी टाइम पर। तो जय हिंद जय भारत दोस्तों। मैं आप लोगों को वो डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उस नंबर पर आप लोग अपना नेम और साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट नेम सेंड करके आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आज रात 8 बजे आप लोगों के लिए मॉक टेस्ट चालू हो जाएगा। मॉक टेस्ट देने के लिए तैयार रहिए आज रात 8 बजे। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं कल इसी समय इसी टाइम पर।